नमस्कार दोस्टो जानते हैं डी-डी free डिष के चैनल से देखने के लिए आपको कौन सा सेटफ बॉक्स जरूरी है और कौन सा सेटफ बॉक्स आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्टो मार्केट में दो तरह के स mirrors मिले हैं एक है सदी और दूसरा है है HD, HD जिसमें High Definition के चैनल सापको मिल जाते हैं अब तक दोस्तों HD में सिर्फ दूर दर्षन ने 24 चैनल को लॉंच किया है जिसमें conditional system के लिए उन्होंने ट्रायल बेसिस पे उन्हों लॉंच किया है इसमें आपको clarity भी अच्छी मिल सकती है और SD जो सैट अब box है जो जादा तर आजकल लोग यूज़ करते हैं उसमें clarity थोड़ी सी कम होती है लेकिन बहुत सारे चैनल providers जो है बहुत सारे चैनल है वो आपको private जो चैनल है वो आपको SD में ही मिलेंगे तो इसके लिए आपको HD box की जरूरत नहीं है लेकिन HD में और एक इस box में एक speciality है कि उसमें आपको EPG मिल जाता है मैंने देखा है कि EPG का मतलब है electronic program guide जिसमें आप अभी अगला program कौन सा है या कल कौन सा program आएगा उसके बारे में अगर चैनल कुछ information provide करता है तो वो information आपको अगर आप info button दबाएंगे तो आपको वहाँ पे नीचे screen पे देख जाएगे कुछ sd setup box में यह EPG की सुविदा है लेकिन बहुत सारे sd setup box में यह से विदा नहीं है इसके लिए आप hd वाला setup box ले सकते हैं उससे आपको कुछ ज्यादा फरक तो नहीं पड़ेगा लेकिन उसके साथ में आपको यूट्यूब वगेरा आप लगा कर भी दे सकते हैं जैसे कि उसमें एक usb port होता है वहाँ पे आपको अपना वाइफाई डोंगल लगा करके अपना इंटरनेट आप अगर वहाँ पी कनेक करते हैं तो अपने रिमोट से आप यूट्यूब के वीडियो आप अपने टीवी पर देख सकते हैं और एक दोस्तों द्यान रखें कि अगर कोई भी सेट्ट आप बॉक्स लें लोगब एक हजार से देवेजार रुपे में आपको सेट्ट आप मार्केट में ऑनलाइन या ओफलाइन में मिल जाएगा ध्यान रखें कि उसका पावर सप्लाइज जो है वो 12 वोल्ट टीसी का एक्स्टरनल एडाप्टर हो ना कि इन बिल्ट कार्ड क्योंकि इन बिल्ट कार्ड हो तो कुछ अगर पार सप्लाइज में फॉल्ट आएगा तो उनके जैसे एक्स्टरनल उन्होंने प्रवाइड की है एडाप्टर उस तरीके से एडाप्टर आप अलग से लगाएंगे तो पावर सप्लाइ में कुछ फॉल्ट आए तो आप अपने आप घर पे ही उसे रिपेर कर सकेंगे तो दोस्तों ये दो चीजे आपको ध्यान रख है जिसमें आपको जो देखता है वह जो यूजर इंटर-फेस उसे अपगेड बहुत बार उसमें दिख जाता है में मेन में आपको कि एक शोफट व्यूर्ट वीडियोस वगरा जो दिख जाता है तो उसको बहुत सार वीडियो जित देखे कि जो लोक कै रहें कि आप वोगो टिए कर सकते हैं लेकिन दोस्तों सफ्ट अब स्फॉस्टर अगर आपको करना है तो उस वो अप्ग्रेड आपको सिर्फ आपकि जो कंपनी है जहां से आपने जिस कंपनी आपने जो सेट ऑबॉक्स करीदा है वही आपको upgrade या update जो होती है वो firmware update दे सकते है जिसके लिए आपको सीधा remote लेके आप वहां पी कुछ नहीं कर सकते over the air आप कुछ नहीं कर सकते अगर आपको उसमें firmware के update चाहिए या देखना चाहते हैं तो उस model नंबर गूगल में आप सर्च कीजिए और आपकी कंपनी है कंपनी और सेट आप बॉक्स का जो model नंबर है उसे टाइप कीजिए और आपके सफट्वेर जो है सेट आप बॉक्स का उसे कंफर्म कीजिए कि कौन सा वाला firmware है और अगर अपडेट है तो उस website पे आपको फर्मवेर का अपडेट का पैकेज जो है वो मिल जाएगा उस पैकेज को आपको कॉम्प्यूटर के जरिए USB पीन लगा करके अपना सेट आप बॉक्स के USB में कंप्य कंप्यूटर से USB कनेक करना है या RS-232 नाम के केबल होती है उस केबल को आपको कनेक करके थ्रू कंप्यूटर या थ्रू PC जो है या थ्रू लाइप टॉप आपको वह जो फर्मवेर का अपडेट है वह आप कर सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर आपको कुछ पता नहीं है फर् पर अपडेट आपका नहीं हुआ या अपडेट के बीच में अगर आपकी बिजली चली जाती है अगर में तो आपका तो भी आपका सेटप बॉक्स जो है वह खराब हो सकता है इसके लिए अगर कोई रेकमेंडेशन स्पेशल है तो ही आप इसमें पढ़िए दूसरी कंपन लगे कुछ आपके अंदर का जो टेक्निशन है वो जागा हो के आपको कहें कि आपको अपडेट करना है यह आप मत किजिए क्योंकि आप अपने सेटप बॉक्स को डैट करा सकते हैं अगर करना ही है तो वित रिस्क मैं आपको कहूंगा कि जो भी आपकी कंपनी प्रॉइड करने होगा और यृव्या अप्रराइप भी मत किजिए दोस्तोusz क्या हम पंपेड श्स्टेब्स के जो विक टीवी टाटा सकते लेकन गें लिकिन उसके लिएन आपको क्या करना होगा आपको जो अपना डेश और एलन भी आपके चत पर जो लगाया है वह आपका सेम रहेगा चाहे कंपनी कौन सी भी हो आपको सेट टॉप बॉक्स जो है वह आपको FTA यानि फ्री टिष लगाना पड़ेगा जो अपको अलग से खरीदना पड़ेगा और उसे अप अपने जो फ्री डिष की अपने डीटी फ्री दिश की जो सेटलेट है जो की मा इंसेट क्व भी है दोनों सेटलेडप की वर जो अ नहीं-ब हो benefited लेकर के अगर आप डिश आप सेट कर सकते हैं लगबग 95 डिग्री इस्ट उसकी डिरेक्षिन है उस डिरेक्षिन में अगर आप किसी भी डिश को सेट कर लें जो टाड़स का है हो या पोई हो बीग टिवी जो भी हो आपका तो आप अपने अब सेट अब बॉक्स में फ्री के चैनल जो डिडी प्रोवाइड कर रहा है वो देख सकते हैं उसके लिए आपको उपर का जो चाट का डिश है उसे चेंज करने की जरूरत नहीं है और एलेन बी को भी आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है दोस्तों ऐसा करके आप देख सक का नहीं दोस्तों आप कभी भी ऐसा नहीं कर सकते जो पेड़ चैनल से उन्हें आपको पे कर के देखना पड़ेगा और जो फ्री चैनल से वही आप फ्री में से केंगे इन पर डॉलर साइन आपको दिखाए देता है जो डॉलर साइन होता है वो पीड का निशान दर्शाता है और वो चैनल्स आप किसी भी हालत में फ्री में नहीं देख सकते डीटीफ्री के डिश्क अहसान तरीके से लगाने के लिए आपको दोस्तों कुछ ज्यादा नहीं करना होता है है आपका जो भी किसी दूसरा कि गर में आप देख सकते हैं कि वह रहा है उस तरीके से आपको डिश सेटों चलाकर करके कि वही पर देख सकते हैं अगर दिख सकते हैं तो इसमें आपको सिग्नल दिखाई डेगा तो दो सिगनल दिखाई रिए देता है तब उसको आपको वहां पे इंफो बटन प्रेस करना होगा या आपके मेनू में जाके वहाँ पे सैटलाइट सेटलाइट सिगनल और क्वालिटी नमका एक आपको दो बार्स दिखाई देंगे इसके लिए मेरा एक अलग से वीडियो है उस वीडियो में आप देख सकते हैं फिर वहाँ पे उस पेज को आ आप देख लिए उसी डिरेक्शन में आपको अपना सेटलेट जो है डिश आपको सेट करना है और उसी डिरेक्शन में थोड़ा सा आगे पुछे गुमा करके आप टीवी पर उसी वक्त देखेंगे तो अचानक से आपको फ्रिक्वेंसी मिल जाएगी लगवर 80-90 करके आपको फीट करना है इतना आसान सा तरीका है दोस्तों आप कुछी भी नॉलेज के बिना आप यह कर सकते हैं अग्यां वैसे तो दोस्तों डीडी फ्रिश में डिश के बुके में कैपेसिटी तो 400-400 चैनल्स के हैं लेकिन अभी तो लगबक 100-300 चैनल्स जिसमें आपको पचास एजुकेशनल चैनल्स और लगबक सव चैनल्स जो है रिजिनल और नैशनल मिला करके आपको सव चैनल्स आप एंटर्टेइन्मेंट और मुवी इसके देख सकते हैं जिसके बारे में पूरी इंफोमेशन आपको स्क्रीन पर जो आप वेबसाइट दिखाई दे रहे हैं डीडी फ्रीडिश टॉट इन्फो स्लेश चैनल्स वहां पर जाकर के आपको अपडेटेड चैनल्स जो भी किया जाते हैं जो भी निकाले जाएंगे जो भी एड किया जाएंगे उसके बारे में आपको पूरी डीटेल इंफोमेशन वहां पर मिलेगी अगर आपको एवरी डेवां पर जाना डिफिक्ट लगता है तो वहां उसमें इमेल सब्सक्रिप्शन का उप्शन भी उन्होंने चरे सकते हैं ुरसया में जैंक रखीर और एक बात दुस्तों जान लें कि कोई भी ट्रिक या है and को MirakMO करके को कंदिशनल अशे सिस्टम या अपने टिस्ट में स्कन्रइं करते हैं जो डॉलल राथ राज़े जो चैनल सोथे हैं या कुई है जी चैनल से तो वह चैनल्स आप जब-तक चैनल आपको फ्री में प्रवाइड नहीं करने तब तक अपनको फ्री में नहीं देख सकते हैं कुझ कभी पार स grind कर जाता है कि जो डॉलर में उनको आप प्री में देख सकते हैं तो दूस्तों वह टेकनिकल कुछ चैनल का कुछ होता है उसकी वज़े से वो लोग फ्री चैनल आप कुछ देर के लिए जैसे कि दो दिन चार दिन के लिए कोई भी चैनल आप अगर सर्च करते रहें तो आप कोई दो-चार दिन के लिए वो और फिर से वह च्यानल को चला जाता है इसके लिए आप ऐसा कोई भी ऐसा लागातार कंटिनियस पेड चैनल्स आपको फ्री में कहीं पेडिख रहा है ऐसी कोई है आपको लग रहा है तो यह सब गलत बात है दूसरे से आपको फ्री में कोई फ्रोवाइड चैनल नहीं करेगा झाल झाल